What is up what is up guys मेरा नाम है शिवम और वेलकम टू crypto news. तो थोड़ा सा नज़र मारते हैं कि कल से लेकर आज तक में क्या क्या हुआ है। कुछ चीज़ें हमने ऑलरेडी टेलीग्राम पे बात भी कर ली है जिनके बारे में will still touch those things guys. मैं आपको लेके चलता हूँ मेरे स्क्रीन पे एंड थोड़ा नज़र मारते हैं कि क्या क्या हुआ है। एंड अगर आपको crypto news का जो ये सेगमेंट है वो पसंद है तो ज़रूर नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए। इसके अलावा हम स्टॉक मार्केट के बारे में भी धीरे धीरे बात करना स्टार्ट करेंगे, as well as other financial things we will start including on the YouTube channel guys. तो चलिए पहले तो बात करते हैं इलॉन मस्क वाला पूरा सिचुएशन। अब मैंने खुद काफ़ी सारे यूट्यूब वीडियोस देखे एंड मुझे एक दो लोगों की बात बहुत अच्छी लगी। बहुत सारे लोग जो काफ़ी पुराने हैं आ, मेरे से और हम में से बहुत सारे लोगों से क्रिप्टो में, उन्होंने एक चीज़ बहुत अच्छी बोली कि अभी सब लोग इलॉन मस्क पे गुस्सा हो रहे हैं, पर आप ये सोचो कि वो नया है एंड वो आइडियाज़ ट्राई करने की कोशिश कर रहा है, या बेसिकली जो भी वो उसके दिमाग में आ रहा है वो कम वो कम वो ट्वीट कर रहा है। और जिन लोगों ने ऑलरेडी वो आइडियाज़ ट्राई किए हैं वो लोग वो लोग उससे फिर गुस्सा हो रहे हैं कि अरे यार तू पहले सीख तो ले वाला एंगल है, पर वो भी कभी लोग नए थे, राइट। तो ये ये ओवरऑल क्रिप्टो कम्युनिटी की अगर बात की जाए, इलॉन मस्क ने क्रिप्टो कम्युनिटी को बहुत बढ़ाया है, डोज कॉइन वगैरह को। तो वो लोग बहुत बहुत अच्छी बात ये कर रहे थे कि हमें इलॉन मस्क पे गुस्सा ना होते हुए थोड़ा सा उसको थोड़ा रिलैक्स करना चाहिए और उसको एकदम चिल में लेना चाहिए, अ, क्योंकि अदरवाइज़ फिर क्योंकि जो नॉर्मल जनता है, जो एज इन नॉर्मल जनता मतलब जो अभी क्रिप्टो में नहीं है, वो इलॉन मस्क के ऐसे लोगों के इन्फ्लुएंस से ही ध्यान देती है कि क्रिप्टो में चल क्या रहा है। एंड क्रिप्टो कम्युनिटी अभी खुद ही के पैर पे कुल्हाड़ी मार रहा है, जो मुझे एकदम टू द पॉइंट बात लगी। ऑल्दो इलॉन के ट्वीट ने वो जो डंप है वो स्टार्ट किया है, पर इलॉन के ट्वीट ने पूरा <laughs> पूरा क्रैश जो अभी चल रहा है या रैदर करेक्शन जो अभी चल रहा है वो कॉज नहीं किया है। uh, मैंने मतलब ये तो क्रिप्टो है, मैं मतलब क्रिप्टो तो फिर भी ज़्यादा वॉलेटाइल है। आप अगर स्टॉक मार्केट देखो जहाँ पे एक्सपेक्टेड नहीं होता, वहाँ के मल्टीपल क्रैशेस 2018, 19, अभी 20 का बड़ा वाला करेक्शन, वो सब एक अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ थे लॉन्ग टर्म में अगर देखा जाए तो। तो वहाँ अगर आप उस टाइम पे मार्केट में थे एंड बने हुए थे तो डेफिनेटली आपने ऑलरेडी अच्छा किया होगा। तो crypto more और लेस द सेम थिंग, अगर आप अच्छे फंडामेंटल कॉइन्स में हो, मेरे हिसाब से लॉन्ग रन में हॉडल करने वाले हो तो ये जो डिप है, क्योंकि यूजुअली अगर आप हिस्ट्री देखो तो बिटकॉइन के साथ ऑल्ट कॉइन्स भी थोड़ा डंप लेते हैं, तो that is how it is. I think अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
अब ये लोग भी उसके बारे में ही पकड़ रहे हैं, पर कुछ नहीं, वो इलॉन मस्क ने डोज के बारे में एक ट्वीट किया एंड वो थोड़ा थोड़ा फिर धीरे धीरे इतना बड़ा हो गया कि आ, कुछ लोगों ने उसको रिस्पॉन्ड करना स्टार्ट किया। उसके बाद इलॉन मस्क को किसी ने बोला कि आप डोज कॉइन बेचोगे, टेस्ला ने बेच दिया होगा, तो बोला इंडीड, तो वहाँ से थोड़ा सा एक selling protocol, sorry selling pressure start हुआ है। बट वो ब्लॉक टाइम्स का जहाँ तक इलॉन ने ट्वीट किया था डोज कॉइन को लेके कि हम डोज कॉइन के साथ काम कर रहे हैं वाला, उसका ट्रांजैक्शन वो जो ब्लॉक साइज़ है उसको टेन एक्स कर लो, विच इफ़ यू रिमेंबर, अगर आपको मालूम है कि बिटकॉइन कैश क्या है, एसेंशियली बिटकॉइन का इंक्रीज ब्लॉक साइज़ वाला एप्लीकेशन है, टेक्निकली फास्टर, बट वो उतना यूज़ हो रहा है क्या बिटकॉइन कैश जितना बिटकॉइन यूज़ हो रहा है। तो uh, इन्होंने बोला Elon block times and block sizes can not be scaled like that, and as long as Doge is based on proof of work, it would be an environmental disaster, of course. New protocols are necessary to scale, which is what, जैसे हम जो चीज़ इथीरियम में देख रहे हैं कि वो प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक की तरफ जा रहा है, to to improve the scalability, to improve the speed, and and I don't I don't think कि सिर्फ reducing the fee is the point, पर to improve the scalability and उसमें of course proof of stake पे जाओगे तो उसमें फ़ी का भी फ़र्क पड़ेगा। इलॉन मस्क ने देन थोड़ा वो चिढ़ गए, उन्होंने फिर कॉमेंट, उन्होंने फिर एक ट्वीट किया कि crypto currency experts ever heard of PayPal, it is it's possible maybe that I know then I know more than you realize about how money works is what you wanted to say. अगर आपको नहीं मालूम तो पेपैल जो है इलॉन मस्क ने स्टार्ट किया था। I been using PayPal personally, yes, but थोड़ा फ़र्क है ट्रेडिशनल करेंसी और और, और क्रिप्टो में। But all in all I am not saying Elon smart नहीं, is a very very smart man. I think just वो हम सब लोगों का गलती है नहीं, मेरा भी थोड़ा व्यू पॉइंट चेंज हुआ, वो एक दो यूट्यूबर्स के वीडियोस मैंने देखे जो बिल्कुल सही बात कर रहे थे, तो मेरा भी थोड़ा व्यू पॉइंट इस बारे में चेंज हुआ अबाउट इलॉन स्पेसिफिकली कि यार ठीक है यार थोड़ा चिल में लेना चाहिए, ज़्यादा सीरियस लाइफ नहीं लेनी चाहिए। वो he is trying, he is new, वो नया कुछ कुछ फिगर आउट करने की ज़रूरत ट्राई कर रहे हैं और हम लोग गाली निकाल रहे हैं उनको, तो लेट्स चिल आउट एंड अपना हम थोड़ा काम से काम रखते हैं। विटालिक ब्यूटेरिन की जहाँ तक बात की जाए गाइज, विटालिक ब्यूटेरिन ने छः बिलियन डॉलर का शीबा टोकन बर्न कर दिया है। आई थिंक उससे शीबा ऊपर तो गया है, पर जो बहुत सारे आप में से लोग बोल रहे हैं कि शीबा टोकन एक रुपया जाएगा, दो रुपया जाएगा, प्लीज़ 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 ऐसे झांसे मत आओ। बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो बोल रहे हैं कि Shiba token is the future, Shiba जाएगा पाँच रुपये तक, विन जाएगा पाँच चार पाँच रुपये तक वगैरह वगैरह।
आ, नहीं, ऐसे ऐसे ये टोकन और चीज़ें काम नहीं करती। तो प्लीज़ थोड़ा सा अपना रिसर्च कर लें पैसा डालने के पहले। बहुत सारे लोग डायरेक्टली यूट्यूबर्स की बात सुनकर पैसा डाल रहे हैं एंड मी इंक्लूडेड। मैं मेरी खुद की बात भी आपको बोल रहा हूँ, मैं खुद मैं खुद कोई बहुत पुराना बंदा नहीं हूँ, ठीक है। स्टॉक्स मार्केट में मुझे टाइम है, बट स्टॉक काफ़ी टाइम हो गया है, बट स्टॉक्स मार्केट और क्रिप्टो मार्केट दोनों अलग चीज़ें हैं। मैं जो सीख रहा हूँ आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इसमें अगर आप सिर्फ मेरी बात सुनकर पैसा अपना पूरा डाल देंगे तो आई थिंक आप इररिस्पॉन्सिबल हैं, मैं इररिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। तो किसी की भी आप बात सुनते हैं, या तो दो तीन चार लोगों की बात सुनिए जो एक्सपीरियंस वाले हैं उनकी बात सुनिए, और सबसे ऊपर होता है खुद का रिसर्च करना, सबसे ऊपर। तो ये जो शिबा इनू का उन्होंने 90% टोकन है बर्न कर दिया, बर्न कर दिया मतलब he he put that in a dead wallet जिसको बोलते हैं, तो उसका कुछ नहीं हो सकता है। अभी वो गए, वो आउट ऑफ सर्कुलेशन है, वापस नहीं आएंगे, कुछ नहीं होगा। तो ऑफकोर्स ऑटोमेटिकली उससे क्या होता है, उससे शिबा इनू टोकन का जो सप्लाई है वो कम हो जाता है। पर अगर सप्लाई कम हो जाता है तो क्या वो ऐसा है कि उसका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा? अब वो हम धीरे धीरे देखते हैं कि क्या सीन है, क्योंकि उन्होंने जो शीबा, मैं डे वन से बोलता हूँ कि उन्होंने जिस तरीके की मार्केटिंग की है, उन्होंने खुद को जो डोज किलर यहाँ पे भी मेंशन किया है, उन्होंने डोज कॉइन किलर उन्होंने उनकी वेबसाइट पे बोला था, उन्होंने बोला था विटालिक ब्यूटेरिन के पास हमारा टोकन है। जस्ट आप मेरा शीबा वाला वीडियो भी देख सकते हो, मैंने तब वहीं पे बात की है एंड वहाँ पे मैंने बहुत गाली भी खाया है बाय the way कि तुमको कुछ नहीं पता, शिबा कॉइन जाएगा दो रुपये तक वगैरह वगैरह। अनफॉर्चुनेटली इस केस में I don't think I am wrong. तो आपका कुछ मार्केट ऐसा दिख रहा होगा कल रात को, अभी धीरे धीरे बेटर आना स्टार्ट हुआ है, but I am telling you. So Elon Musk ने तो बोला कि टेस्ला ने अभी तो कोई बिटकॉइन नहीं बेचा, बट मैं आपको एक चीज़ और बोलता हूँ, सिर्फ टेस्ला के बेचने से कुछ नहीं होगा और सिर्फ इलॉन के बेचने से कुछ नहीं होगा। उन लोगों के पास डेढ़ बिलियन डॉलर का वो था, बिटकॉइन था, उनके लेने के बाद जितना प्राइस वगैरह बढ़ा उसने जो क्लियर किया, पकड़ लो अप्रॉक्सीमेटली उनके पास दो ढाई बिलियन डॉलर का बिटकॉइन होगा। दो ढाई बिलियन डॉलर से क्रैश नहीं आने से रहा। तो उन लोगों का इसमें I don't हाथ है ऑफ कोर्स, इलॉन के ट्वीट की वजह से वो पुश मिला, पर I think उसमें ये भी एक चीज़ है कि बहुत सारे लोग हैं जो हम जैसे ही नए हैं, एंड अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं रहे हो, स्पेशली अगर आप उसके अलावा क्रिप्टो में नहीं रहे हो, क्योंकि 2017 वाला मस्त बड़े बड़े डिप थे, नॉर्मल करेक्शंस जो थी वही पैंतीस पैंतीस परसेंट की रेंज में थी क्रिप्टो में, बिटकॉइन में स्पेसिफिकली। अभी का जो ये करेक्शन है वो कुछ भी नहीं है। अभी का करेक्शन अगर चालीस परसेंट का भी हो जाता है, एज ऑलवेज गाइज मैं तो ऑल टाइम बुल हूँ बिटकॉइन को लेकर, तो मेरे हिसाब से तो वो बाइंग अपॉर्चुनिटी है। शॉर्ट टर्म में क्या भी करे फ़र्क नहीं पड़ता। शॉर्ट टर्म में मेरे, मैं जिस दिन लूँ उस दिन और दस परसेंट गिर जाए, it is fine. May be मैं कोशिश करके थोड़ा सा और शायद ऐड कर सकता हूँ। विद दैट बीइंग सेड, मैं सिर्फ बिटकॉइन बिटकॉइन लगा रखा है मैंने, पर bitcoin is not the only one, but I do think कि बिटकॉइन में पोटेंशियल है, इथीरियम में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। इथीरियम का जो प्रैक्टिकल यूज़ केस है वो बिटकॉइन से कहीं ज़्यादा है। बट हाँ, तो लेट्स सी। तो अभी कर, जहाँ तक बात की जाए ईथ की, ईथ मुझे करंट प्राइस अभी पता नहीं क्या चल रहा है, ये तो पॉइंट थ्री एट का फिब लेवल टच कर रहा है। So what are they saying, the price dip declining near. Cool. तो मैंने ईथ का अभी तक अनफॉर्चुनेटली सुबह से चार्ट नहीं देखा, मैं सिर्फ अभी बिटकॉइन देख रहा हूँ। तो ये मैं थोड़ा सा आपको देखकर later during the day update दे दूंगा, या तो शॉर्ट्स वाले चैनल पे। बाय द वे अगर आप यूट्यूब शॉर्ट्स वाला जो चैनल है वो फॉलो नहीं कर रहे हो तो Shivam Chhuneja शॉर्ट्स, सिंपल सा नाम है। टेलीग्राम में भी अगर आप हो तो टेलीग्राम में मैंने कल लिंक डाला था, उसमें छोटे छोटे वीडियो मैं थ्रू द डे डाल सकता हूँ, मुझे बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट के वीडियोज़ में पूरा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं। कार्डानो आप जानते हो मैं लॉन्ग टर्म बुल हूँ। मार्क क्यूबन और कार्डानो फाउंडर चार्ल्स हॉस्किंसन का कुछ कन्वर्सेशन हुआ था on Twitter, but again with that being said I think बहुत सारी चीज़ें हैं अभी जो कार्डानो में भी ज़रूरी हैं। आप, आप में से बहुत सारे लोग कार्डानो को लेके बुलिश हो रहे हो क्योंकि मैंने बोला है, तो प्लीज़ अपना रिसर्च कर लीजिए एंड याद रखिए कार्डानो डिप्लॉय नहीं करता है। जहाँ बाकी के जो प्रोजेक्ट्स हैं या जो कॉइन्स हैं वो आते हैं कुछ पब्लिकली डालते हैं। मैंने मेरे कार्डानो वाले वीडियो में बोला है कार्डानो का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ऐसा है कि वो लोग कुछ चीज़ें प्रैक्टिकली डिप्लॉय ही नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ अभी तक थ्योरी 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 पे ही चल रहा है, साइंस वाला पार्ट चल रहा है, which is good, which is very good. I think one of my favourite coins तो है, बट क्योंकि पोटेंशियल वैसा है, बट प्रॉब्लम इज़ वो पोटेंशियल अगर यूज़ नहीं होगा और वो पोटेंशियल को वो पब्लिश नहीं करेंगे तो उसका कोई काम नहीं आएगा। तो Cardano remember has done nothing till now, तो ज़रूरी थोड़ा सा ध्यान दें, सब अपना बेच बाच के कार्डानो लेना मत शुरू करो। जैसा कि मैंने बोला, एक अकेले यूट्यूबर के आ, कहने पे या उसने कहाँ पैसे लगाए हैं, अगर आप डायरेक्टली करोगे तो जलने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो प्लीज़ अपना थोड़ा रिसर्च कीजिए। ये कोई मैं यहाँ पे ये वीडियोस में फाइनेंशियल एडवाइस आपको नहीं देता हूँ, ये treated more as educational advice. Financial advice आप खुद लें, या आपके अगर कोई जान पहचान में है या जो बहुत सालों से क्रिप्टो में है, प्लीज़ आप, आप उनसे बात कर सकते हैं, बहुत बहुत बेटर होगा आपके लिए। इससे बड़ा DISCLAIMER मैं आपको नहीं दे सकता। अभी ये इंडिविजुअली सारे चार्ट्स हैं, ये मैं आप लोगों को लिंक एक्चुअली टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, तो ये आप थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं कि क्या क्या अपडेट चल रहा है मार्केट का। मैंने ऑलरेडी डाल दिया है अभी टेलीग्राम में बोलते बोलते ही, तो वो आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। अब ये एक आर्टिकल था जो मैं बहुत इंपॉर्टेंटली बोलना चाहता था, पर मैंने जान के इसको पहला नहीं लिया। तो जो लोग बारह मिनट तक बने हैं उनके लिए समझेंगे। बहुत सारे जो पुराने लोग हैं जिन्होंने इस तरीके के डिप देखे हैं लाइफ में, चाहे वो क्रिप्टो में हो चाहे स्टॉक्स में हो। मेरे केस में पार्टली क्रिप्टो में है, बट तब I was not really invested invested दो हज़ार सत्रह अठारह की बात कर रहा हूँ। But I was in stock market. Covid के डिप में मैंने बहुत शॉपिंग की है एंड अभी भी मेरी थोड़ी बहुत शॉपिंग चालू है। इसके बाद अगर हमें बिटकॉइन में और भी करेक्शन देखने को मिलता है, इट इज़ फाइन, मेरी शॉपिंग चालू ही रहेगी। हाँ, पर अगर जहाँ तक ये बोलते हैं कि thirty five percent current price से डाउन चल रहा है कूल, तो which is which is strong. So let's see how how that goes around. If I am not wrong, bitcoin को जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है वो कुछ आप बोल सकते हो एक thirty eight, thirty seven, thirty eight की रेंज में uh, एक सपोर्ट बन सकता है जो पुराने पीक्स हैं। करंट इसमें या अराउंड थर्टी सेवन, थर्टी एट के आसपास आप पकड़ लो, उसको सपोर्ट मिल सकता है। But then there is then light support around around thirty के लेवल एज वेल। उसका होपफुली लेट्स से वहाँ, लेट्स होप वहाँ ना पहुँचे, लेट्स होप यहीं पे ये अभी अटका रहे। जो करंट प्राइस चल रहा है फोर्टी फोर थाउजेंड का चल रहा है, uh, जिसमें ये कल से काफ़ी बार uh, इसने अपना टेस्ट कर दिया है वो फोर्टी थ्री के वाला लेवल। तो लेट्स सी, लेट्स होप ज़्यादा हफड़ा दफड़ी ना मचे। अगर आप क्रिप्टो पॉइंट को फॉलो करते हैं तो उन्होंने एक टेक्स्ट भी डाला था जिसमें इनफ्लोज की बात की थी उन्होंने बिटकॉइन के, तो काफ़ी सारे इनफ्लो पाँच हज़ार के ऊपर का जो करंट वैल्यू इनफ्लो का उन्होंने एक टेलीग्राम चैनल में एक स्क्रीनशॉट शेयर किया है, ग्यारह हज़ार छः सौ बिटकॉइन का इनफ्लो है। तो देयर इज़ अ चांस कि और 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 नीचे जा सकता है। तो जो भी आप कर रहे हैं थोड़ा ध्यान से करें। मैं बोल रहा हूँ मैं बिटकॉइन खरीद रहा हूँ, आपने खरीद लिया और आपको पंद्रह दिन में फंड चाहिए थे, मत करना। मैं जो पैसा डाल रहा हूँ मुझे दस पंद्रह साल शायद ज़रूरत भी ना पड़े, तो मैं डाल रहा हूँ और मैं भूल रहा हूँ, ऐसा सीन है। मैं दस साल के बाद शायद निकालने का भी सोचूंगा, मैं तो डालता जा रहा हूँ अभी। बट एनीवेज यहाँ इस मार्केट में गाइज आपको बहुत सारे जो पुराने लोग हैं वो खुशी-खुशी पैसा डालकर हॉडल करते हुए आपको दिखेंगे। आपको हॉडल करने के लिए चांद पे जाना पड़े तो चांद पे जा सकते हैं, पर ये मार्केट में ऐसा ही होगा, ऐसे मार्केट में ऐसा ही होता है। जब कोई डिप आता है तो आपको जो अच्छे लोग हैं, जो पुराने लोग हैं, वो आपको थोड़ा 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 बाय करते दिखेंगे। एंड वो आपको इस तरीके से भी बाय करते नहीं दिखेंगे कि उनको अगर एक लाख डालना तो उन्होंने एक लाख एक बार में डाल दिया। वो लोग या तो एवरेज डाउन करेंगे, बट अगर एवरेज डाउन से भी ज़्यादा बहुत बार वो लोग एवरेज अप भी करने में बिलीव करते हैं, दे आर फाइन, बिकॉज एक एग्जैक्ट लेवल क्या होगा वो गेस कर पाना बहुत मुश्किल है कि लोएस्ट लेवल क्या होगा। तो वो लोग थोड़ा पैसा डालते हैं, नेक्स्ट अगर थोड़ा नीचे जा रहा है थोड़ा और डालते हैं, थोड़ा नीचे जा रहा है थोड़ा और डालते हैं, एंड थोड़ा सा फिर एवरेज अप के टाइम पे भी डालते हैं। एवरेज अगर आप एवरेज डाउन करते आए हो फॉल में, तो जब वो ऊपर, जब कोई भी स्टॉक है, बिटकॉइन है इन दिस केस, ऊपर जा रहा है एंड फंडामेंटली कुछ चेंज नहीं हुआ है, तो एवरेज थोड़ा सा एवरेज अप करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप देखो वो ऑलरेडी तीस पैंतीस चालीस परसेंट डाउन है। पोलका डॉट की जहाँ तक गाइस बात की जाए, कुसामा मैंने आपको बहुत बार रिकमेंड किया है कि कुसामा पे आप लोग प्लीज़ रिसर्च कर सकते हैं। कुसामा एक अच्छा फंडामेंटली अच्छी चीज़ है। क्या एंट्री पॉइंट लेना है वगैरह वो आप, आप लोगों पे है। मेरा टी आई इतना अच्छा होता तो मैं यहाँ पे चार्ट खोल के आपको बता देता। मेरे टी आई पे आप जाएंगे तो थोड़ा सा आपको डबल ट्रिपल काम करना पड़ सकता है, तो वो थोड़ा सा आप देखिए। लॉन्च तो वुड जो गैविन वुड है पोलका डॉट के founder, he said launch of parachains would proceed a full external audit on the new version of Polkadot and Kusama execution. So इसमें हमें uh, क्या देखने को मिल सकता है? After Kusama's first auctions complete successfully, one would expect Polkadot's auctions to happen soon after. तो सून हमें uh, कुछ अपडेट्स देखने को मिल सकते हैं पोलका डॉट से। इसमें स्पेसिफिकली uh, अगर हम बात करें कि क्या चल रहा है, the roll out of Polkadot protocol has been going since August, yes of course. तो वहाँ से हमें धीरे धीरे वैसे भी ना ही सिर्फ प्राइस में but overall kind of marketing वाले सिचुएशन से भी काफ़ी हमें पुश देखने को मिला है। When the project, project launch this Roco Rococo testnet to evaluate its planned sharding implementation based on parachain school. तो uh, इसमें जहाँ तक पैराचेन्स की बात है, मैंने आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन किया था कि पैराचेन्स में लोग स्पॉट कैसे लेंगे जब हम रीफ फाइनेंस की बात कर रहे थे स्पेसिफिकली, क्योंकि पैराचेन में जो क्राउड फंडिंग के थ्रू आपको कुर्सी मिलेगी, आप ऐसा सोच लो कि वो पार्लियामेंट की तरह और आपको पोलका डॉट के पार्लियामेंट में कुर्सी मिलेगी। तो वो कुर्सी का जो लेने का जो कॉन्सेप्ट है और उस टाइम पे जो टोकन्स लॉक हो जाएंगे एंड तो आउट ऑफ सप्लाई चले जाएंगे, उससे भी काफ़ी सप्लाई शॉक आने के बाद प्राइस बढ़ने का चांस है पोलका डॉट का। पोलका डॉट ओवरऑल एक अच्छा प्रोजेक्ट है मेरे हिसाब से, फंडामेंटली अच्छा प्रोजेक्ट है, फाउंडर अच्छा है। फाउंडर वो है जिसने इथीरियम के जिस जिस लैंग्वेज में इथीरियम है सॉलिडिटी, वो इन्होंने बनाई है गैविन वुड ने। आठ लोग होते थे तो ये तीन लोग अभी ये कर रहे हैं इथीरियम वाले, जो एक इथीरियम चला रहा है, एक पोलका डॉट और एक Cardano. Of so what he says, but there were issues with uh, Rococo testnet stability. For example, one of its parachains was apparently stuck for more than a day. All right, so that kind of hits it. But let's let's see uh, कि पोलका डॉट क्या रखता है। तो पोलका डॉट पे आप थोड़ा नज़र ज़रूर रख सकते हैं। मैं प्राइस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पोलका डॉट पे नज़र रखना जब मैं बोलता हूँ, मैं बोल रहा हूँ वो उनके प्रोजेक्ट पे आप ध्यान रख सकते हैं। दूसरा guys Matic, which is one of my favourite coins as well. I think इनका भी जो ओवरऑल प्रोजेक्ट है बहुत सही है। सो Polygon, a leading platform for Ethereum scaling and infrastructure development, has attracted 75,000 new users over past seven days. Highlight growing demand for layer 2 decentralized applications. Uh, the dApp shows that top 20 Polygon decentralized applications dApps were responsible for the increase in case new users refer to active wallets integrating with Polygon dApps. The influx of new users brought in nearly $1 billion in volume. So Matic धीरे धीरे पुश कर रहा है, ये आपने मैटिक के प्राइस में भी देखी गया होगा, ये चीज़ें निकल ही आती हैं। आ, तो मैटिक भी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिस पे हमको ध्यान देना चाहिए। एंड इनफैक्ट मैटिक की जो टीम है वो इंडिया में कोविड रिलीफ के लिए बहुत कुछ कर रही है। बहुत सारे इंडियंस आप अगर आप देखना चाहते हैं तो वो क्रिप्टो के स्पेस में एक ही टीम में, तो मैटिक की टीम आप चेकआउट कर सकते हो। Polygon, formerly known as Matic, has made several noteworthy worthy, worthy headlines over the past month. Decentralized finance protocol mStable launched on the Polygon chain in late April. Uh, separately, decentralized exchange aggregator 1inch, which आप में से बहुत सारे लोगों को मालूम होगा, network recently announced that it has expanded to Polygon. So Polygon का native token uh, was up okay five percent. I think Polygon long run में काफ़ी एक अच्छा टोकन हो सकता है। तो अगर आप कुछ सोच रहे हो पॉलीगॉन के बारे में तो अपना रिसर्च ज़रूर कीजिए कि ये लोग क्या प्लान कर रहे हैं, uh, क्या इवेंट्स हैं। अगर आप वैसा करने वाले हैं कि आप by the rumour sell the news करने वाले हैं, फाइन, uh, तो भी ऐसे कॉइन्स में करना बेटर होता है than meme coins and shit coins. But I think it Polygon is definitely long term hold. DISCLAIMER, मैंने मेरा अभी जब ये मार्केट गिरनी स्टार्ट हुई पॉलीगॉन में मैं काफ़ी प्रॉफिट में था, ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा, uh, तो वो मैंने बुक करके बी टी सी पेयर में डायरेक्ट ट्रेड कर दिया था। तो I don't hold any Polygon right now, but जैसे जैसे सिचुएशन चेंज हो रही है मार्केट की, बिटकॉइन की, तो I I might move into this depending on उस टाइम का प्राइस क्या चल रहा है। But this is a project जिसको मैं खुद ध्यान दे रहा हूँ, एंड ऑफकोर्स अगर ख़रीदा नहीं तो यूज़र तो हम बन ही सकते हैं। तो दिस इज़ गाइज आज का, आज का क्रिप्टो अपडेट। अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत लंबा अपडेट है, बट बहुत सारी चीज़ें हुई हैं पिछले दो तीन दिन में। आप में से बहुत सारे लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन थे स्पेसिफिक प्रोजेक्ट्स को लेकर, आ, किस तरीके से क्या किया जाए। मैंने इस वीडियो में कहीं कहीं आपने नोटिस किया होगा जहाँ पैसा कैसे डालना है, कॉन्फिडेंस, रिसोर्सेज आपके क्या होने चाहिए, एक रिसोर्स नहीं होना चाहिए, चाहे वो शिवम है जो एक रैंडम बंदे ने कुछ टाइम पहले क्रिप्टो के वीडियोस बनाने स्टार्ट किए। ऐसा नहीं आपको करना चाहिए कि अगर एक, एक यूट्यूबर है उसको बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार व्यूज़ आ रहे हैं, वो मुझे व्यूज़ आ रहे हैं, मेरा क्रिप्टो का नॉलेज लिमिटेड है, मुझे व्यूज़ आ रहे हैं क्योंकि मुझे मार्केटिंग आती है, राइट। तो आपको ये अपना रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है।
बात मैं काम की करने की कोशिश कर रहा हूँ, उसकी वजह से भी ऑफकोर्स व्यूज़ आ रहे हैं, पर इसका ये मतलब नहीं है कि इसको व्यूज़ आ रहे हैं तो इसने जो बोला मैं आंख बंद करता हूँ और उसमें मेरा पूरा पैसा डालता हूँ। ये प्लीज़ मत कीजिए, बहुत बहुत ज़रूरी है। आप आपके लाइफ सेविंग्स को आपके लाइफ सेविंग्स की तरह, तरह ट्रीट करो। एक फेंक दूंगा ये वाला पैसा वाला ट्रीटमेंट ना दें तो ज़रूर ध्यान दें, ये मार्केट में बहुत वॉलेटाइल मार्केट है, बिल्कुल भी जलें ना। और वॉरेन बफे बोलता है first rule of investment is और investing is don't lose money and the second rule is don't forget rule number one. अगर आप पैसा खोते हैं तो वापस आना बहुत मुश्किल होता है। क्विक एग्जांपल, उसके बाद ये वीडियो बंद करेंगे। अगर आपने सौ रुपये डाले हैं, सौ रुपये से अगर आप पचास रुपये पे आ गए, आपको पचास परसेंट का फॉल मिला है। अब पचास से सौ जाने पे आपको हंड्रेड परसेंट का गेन चाहिए। It essentially becomes a very long game. अगर आपने आते ही पैसा खो दिया है मार्केट में तो बहुत मुश्किल हो जाता है उसको एक तरीके से रिकवर करना, क्योंकि जितना नीचे गया उसे डबल आपको अप चाहिए होता है in this kind of case. बीस परसेंट नीचे गया तो चालीस परसेंट अप चाहिए आपको कुछ अच्छा लाने के लिए भी, एंड वो पचास परसेंट डाउन जाके सौ परसेंट अप पे आप सिर्फ ब्रेक इवन पे आओगे, प्रॉफिट पे भी नहीं आओगे। तो वो ज़रूर ध्यान में रखें, थोड़ा अपना रिसर्च करें, अपना रिस्क कैलकुलेट करें एंड उस हिसाब से ही पैसे डालें कहीं पे। This is Shivam signing off. मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में। चाओ चाओ।